हेलो एवरीवन, आज लाई हूँ आपके लिए स्वीट डिश की रेसिपी जो बनेगी सूजी से। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक कटोरी गुड़। इस तरह की कोई भी कटोरी सेट कर लें और नाप कर डालें। यहाँ पर सारा मेज़रमेंट मैं इसी कटोरी से नाप कर लूँगी। इस तरह की कटोरी तो हर किसी के घर में आसानी से मिल जाती है। गुड़ को कढ़ाई में डालकर तीन कटोरी पानी डालें। अब गुड़ को हमें तब तक पकाना है जब तक गुड़ पानी में अच्छे से घुल ना जाए। यहाँ पर गुड़ पानी के साथ अच्छे से घुल कर पक गया है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक कटोरी सूजी। जिस कटोरी से मैंने गुड़ नाप कर लिया था, उसी कटोरी से नाप कर ले रही हूँ मैं सूजी। सूजी को डालने के बाद सूजी को चलाते हुए पका लें, जिससे सूजी में लम्स ना बने और सूजी बर्तन के तले में ना चिपके। सूजी पानी के साथ यहाँ पर अच्छे से घुल गई है। यहाँ पर सूजी जो है वो थिक होने लगी है और सूजी को हमें तब तक चलाते हुए पका लेना है जब तक सूजी इकट्ठी होने ना लगे। स्वीट डिश यहाँ पर सॉफ्ट बनी रहे तो इसके लिए मैं डाल रही हूँ एक चम्मच घी। घी डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी भी यहाँ पर अच्छे से पककर इकट्ठे होने लगी है। अब यहाँ पर स्वीट डिश बनाने के लिए ये परफेक्ट है। अब हमें यहीं पर गैस बंद कर लेनी है, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। अब इसे हमें ट्रांसफ़र कर लेना है एक प्लेट में, जिससे ये जल्दी ठंडी हो जाए। अब इसमें आधी स्पून इलायची पाउडर डालें। इलायची पाउडर स्किप ना करें, इसे ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इलायची पाउडर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक स्पून मीठी सौंफ। यहाँ पर मीठी सौंफ इलायची पाउडर को गुड़ वाले पानी सूजी के साथ ही डालकर पका लें, जिससे इसमें अच्छी सी खुशबू आएगी। मैं डालना भूल गई थी, इसलिए मैं अब डाल रही हूँ इलायची पाउडर और सौंफ को ज़रूर डालें, स्किप ना करें। सूजी के साथ हमने इलायची पाउडर और सौंफ को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डाल रही हूँ मैं इसमें एक चम्मच घी, जिससे यह हाथों में चिपकेगा नहीं। हर मीठी चीज़ हाथों में चिपकने लगती है, तो एक चम्मच घी डालने के बाद वो चिपकेगी नहीं। सूजी को हमें यहाँ पर ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, इतना ठंडा करना है कि हाथ लगाने पर हम इसे आसानी से छू पाएँ। अगर सूजी ज़्यादा ठंडी यहाँ पर हो जाएगी तो इससे हमारी स्वीट डिश नहीं बन पाएगी। हाथों में घी लगाकर सूजी पेस्ट से मीडियम साइज़ गोला बनाकर तैयार कर लें। जितने बड़े गोले बना रहे हो उतना ज़्यादा गोले को चपटा करके फैला लें, जिससे सूजी अंदर तक पक जाएगी और स्वीट डिश खाने में क्रिस्पी लगेगी। यहाँ पर मैंने जिस तरह से सूजी पेस्ट से गोला बनाकर हाथों से चपटा करके टिक्की जैसा बनाकर तैयार किया है, ऐसे ही हमें सारे सूजी पेस्ट से टिक्की बनाकर तैयार कर लेना है। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर मैंने सारे गोलों को बनाकर चपटा कर लिया है। यहाँ पर कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है। कढ़ाई जितनी छोटी या बड़ी हो उतने सूजी टिक्की डालें। यहाँ पर कढ़ाई मैंने थोड़ी छोटी ली है तो मैं यहाँ पर सूजी टिक्की तीन ही डाल रही हूँ। सूजी टिक्की को मैंने यहाँ पर अलट पलट कर अच्छे से पका लिया है और इनमें एक अच्छा सा ब्राउन कलर भी आ गया है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं प्लेट में। अब सारी टिक्की को ऐसे ही फ्राई करें। थोड़ा थोड़ा टिक्की डालकर एक तरफ़ से अच्छे से टिक्कियों को सिकने दें, फिर दूसरी तरफ़ टिक्की को पलट लें। कच्ची टिक्की बिल्कुल भी ना पलटें, टूट सकती है। इन टिक्कियों को भी मैंने अलट पलट कर अच्छे से पका लिया है और इनमें भी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब इन टिक्कियों को भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से ही मैंने सारी सूजी की स्वीट डिश बनाकर यहाँ पर तैयार कर ली है। आज की जो स्वीट डिश मैंने बनाई है, इसका नाम मैंने रखा है सूजी एडसा। एडसा चावल से बनाए जाते हैं और चावल से बनाने में बहुत लंबा प्रोसीजर इसमें होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं सूजी से एडसा बनाकर मिनट में तैयार कर लूँ, जिसे बनाना आसान और टेस्ट की बात करें तो उन्नीस बीस का फ़र्क हो सकता है, पर लेकिन खाने में बहुत टेस्टी लगती है।